घलो दोस्तों, वल्कम डूग गियर फलेक और ये आपके सामने है थार ई, थार ई क्या है? थार ई बेसिकली कॉंसेट थार एलेक्रिक कॉंसेट है ये और जहां पर electric cars इतनी बढ़ती जा रही है वहाँ पर यह iconic गाड़ी जो है थार यह कैसे पीचे रह सकती थी और Mahindra ने अभी अभी इस concept को अन्वील किया है अब क्या खास बात है इसके design को अगर आप देखें तो यह design बिलकुल ही macho looking गाड़ी है typical SUV जिस तरह से थार है जो design language उस किया गया है वह है लेकिन बहुत sophisticated है यहाँ पर देखेंगे तो थार E की जो बैजिंग है यहाँ पर दिख जाएगी और यहाँ पर तीन slots लिए गए इसके ग्रिल में पुड़ा सा और स्टाइलिश element है और यहाँ पर हेडलाइट अगर देखें LED के तो यह बहुत ही अलग है very different spectacular bumper अगर आप देखें फ्रंट में तो this is massive huge है यहाँ पर जो टोईंग भी आपको दिख रहा है यह काफी बड़े साइस का है एंड बहुत ही massive muscular लुक दे रहा है इस गाड़ी को अगर आप इसके wheel arches को देखें तो wheel arches भी जो है यह बहुत ही well designed है यहाँ पर आप देखें अगर तो आपको थोड़ी बहुत हमर की याद जरूर आएगी इसको देखने से और wheel arches ब्लाक कलर में है और यह यह तो पीसे य यह 18-inch का wheel है और बहुत ही बड़े size के tire है यह ब्लॉक पैटन के tires है और यहाँ पे इसके wheel पे भी आपको थार E की badging मिल जाएगी 18-inch का wheel है यह जैसे मैंने बताया and this looks pretty good और क्योंकि tire का aspect ratio जादा है तो यह body को भी काफी बढ़ दे रहा है और यह काफी अच्छा लग रहा है यहाँ पे आप देखें तो reborn electric की batch जो है यह दिख जाएगा क्योंकि यह महिंद्रा का एक term है जो कम यूज करती है अपने electric गाड का look देखें तो of course यह भी एक typical SUV वाला look है और cars of course different है यह बहुत stylish बनाई गई है और यहाँ पर आप देखें इसके window line पर यहाँ पर एक cut-up को मिलेगा थोड़ा सा जो और design element को enhance करता है जो door handles है इसके बड़े stylish way में बने हुए है and यहाँ पर पीछे भी अगर आप देखें त यह काफी अच्छा look देता है गाड़ी को अगें यहाँ पर जो wheel arches है यह separate pieces है so this gives a very different look यहाँ के पीछे की wheel को भी आप देखें तो again this adds a lot of flare और यहाँ पर अगर running board को देखें आप तो यह बहुत unique है यहाँ पर देखें दिस looks like a cut section लेकिन यह बहुत ही एक muscular look अगें दे रहा very very interestingly made यहाँ पर आपको lock checks मिल जाएंगे and this looks pretty pretty nice अब अगर इसके rear bumper को देखें तो यह जो डिजाइन है आपको जो running board पे मिली थी वो यहाँ पर देख जाएगी यहाँ पीछे का bumper भी बहुत ही solid बनाया हुगा है this is really looking very cool और यहाँ पर भी towing hook जो है और निच कलर में है अगे बहुदिक है यहाँ पर भी आपको डीबान की बैज देख और जो टेखलाइ यहाँ पर भी यहाँ पर दो इसके ल बहुत है यहाँ च्छा लाग रहा है और एक और बात अभात अब देखेंगे की जो फ्रेम रहें इसका जी पिछे का जो गीमेद्शील है बहुत ही पतला स्मार्टफोन आते हैं उसी तरह से नजर आ रहा है दिस लुक्स पर नाइस और यहां पर देखिए हिंज भी जो है यह बहुत फ्लॉष्ट है बिल्कुल और यह से अच्छा लुक दे रहे हैं सो वेरी वेरी मॉडन बहुत ही मॉडन डिजाइन की गई है और यह एक खास बत ब आप dal इख थार ए के बारे में आपको कैसी लग रही है थारी अब इंटीरियर इसके मैं आपको दिखा नहीं पाराहूं क्योंकि यह ओपिन नहीं है अभी तक और इंटीर इंटीर क्व जो हैं काफी लो हैं कोशिश करता हूँ कि आपको कुछ दिख जाए लेकिन यहाँ पर दिखना थोड़ा सा मुश्किल है अंदर क्योंकि यह दार्क है यह स्टेरिंग वील है अगर आप ध्यान से देखे तो यह इसका स्टेरिंग वील है यहाँ पर आपको दो स्क्रीन मिल जाते हैं आपको यह कॉंसेप्ट है तो यह बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है सीट आप एक सकते हैं काफी स्टाइलिश वे में बनाई गई है और यह पीछे का सीट है तो यह इंटिरियर फुल्ली डेवलप नहीं है और एक लुख ले रहेते हैं यहाँ से इसका लुक्स पड़ी कूल अब इसके बॉनट को अगर आप देखें तो अफकॉस यह क्लैम शेल टाइप का बॉनट है क्लैम शेल डिजाइन है इसकी और यहाँ पर भी कोई इंट्रे के साथ और यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर भी आपको एक एलिमेंट मिल जाएगा तो यह एलिमेंट्स भी काफी अच्छे लग रहे हैं रेर व्मिर इस तरह से है एंड इस नोट अ मिरर एक्चली यह एक कैमरा है तो यह पुछ बातें थार चाओ यह कैसी लग रहे है हां एक बात जरूर है कि यहाँ पर आपको थार के अलिमेंट्स तो हैं लेकिने आपको लैंड्रोवर डिफिंडर काफी नजर आएगी इसमें और जिमनी भी इसमें काफी नजर आईगी आप बताये कि क्या मैं सहीं बोल रहा हूं या नहीं वैसे मुझे इसका जो लुक है बहुत पसंद आया है आपको पसंद आया है नहीं ये जरूर कमेंट से बताइए और ये भी बताइए कि अगर थार यी लॉंच होती है तो क्या आप एक एलेक्ट्रिक थार खेरिदना चाहेंगे या नहीं इस वीडियो यार झाल जो अजाय है तो कि अगर बताइए बताइए जे बताइए और ये अजार सेवार की और होती है इसका तो सेवार कि अप्या है